Welcome to our YouTube channel physical education with Nikhil. आज की इस वीडियो में हम उन फूड्स के बारे में पढ़ेंगे जिनमें carbohydrates हाई अमाउंट में पाया जाता है। इसके साथ साथ हम ये भी पढ़ेंगे कि एक person की डेली कार्बोहाइड्रेट रिक्वायरमेंट कितनी होती है, उसको एक दिन में कितना कार्बोहाइड्रेट कंज्यूम करना चाहिए। लास्ट वीडियो हमने carbohydrates पर बनाई थी कि carbohydrates होते क्या हैं, ये हमारी बॉडी में वर्क कैसे करते हैं, इनके बेनिफिट्स क्या हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी अभी तक तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए हम आज की वीडियो की ओर बढ़ते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, पहले नंबर पर दिया गया है चपाती और उसका साइज़ बताया गया है जो कि मीडियम है। उसके बाद उसकी टाइप आ जाती है, वो कॉम्प्लेक्स कार्ब में आती है। अगर आपको कॉम्प्लेक्स और सिंपल कार्ब के बारे में नहीं पता तो आप पिछली वीडियो में जाकर देख सकते हैं। उसके बाद carbohydrates की अमाउंट बताई गई है जो कि 18 टू 20 ग्राम्स है। सो एक मीडियम चपाती में 18 टू 20 ग्राम carbohydrates होते हैं और ये कॉम्प्लेक्स कार्ब के अंदर आता है। इसके बाद आता है वाइट rice. ये भी एक कॉमन फूड है घरों में। वाइट rice जो है सिंपल कार्ब्स के अंदर आते हैं और 100 ग्राम वाइट rice में 28 ग्राम्स तक carbohydrates पाए जाते हैं। इसके बाद brown rice आते हैं। 100 grams of brown rice contain 23 grams of carbohydrates और ये कॉम्प्लेक्स कार्ब्स के अंदर आते हैं। इसके बाद आते हैं oats. Oats also contains high amount of carbohydrates. 100 grams of oats contain 68 grams of carbohydrates और ये कॉम्प्लेक्स कार्ब्स के अंडर आते हैं। ओट्स जो हैं पहले इतने पॉपुलर नहीं थे, पर अब ये मार्केट में वेरियस फॉर्म्स में अवेलेबल हैं। नेक्स्ट फूड इज चिकपीस, जिन्हें हम चने भी कहते हैं। 100 ग्राम चने में 45 ग्राम carbohydrates पाए जाते हैं और ये भी कॉम्प्लेक्स कार्ब्स के अंडर आते हैं। इसके बाद आते हैं पोटैटो, आलू। 100 ग्राम पोटैटो में 20 ग्राम्स तक carbohydrates पाया जाता है और ये जो है सिंपल कार्ब्स के अंडर आते हैं। नेक्स्ट फूड है sweet potato. 100 gram sweet potato में 18 ग्राम carbohydrates पाया जाता है और ये कॉम्प्लेक्स कार्ब्स के अंडर आते हैं। आगे नेक्स्ट फूड आता है banana. It is also one of the cheapest food to gain carbohydrates. तो ये carbohydrates कंज्यूम करने के लिए सबसे सस्ता फूड माना जाता है। एक सेवन टू एट इंच के बनाना में 27 ग्राम्स ऑफ carbohydrates पाया जाता है और ये सिंपल कार्ब्स के अंडर आता है। Next food is apple.
It is a good source of natural sugar. 100 gram of apple contains 14 gram of carbohydrates and it comes under the category of simple carbs. आगे आता है peanuts. It is also known as groundnuts. तो 100 ग्राम पीनट्स में 16 ग्राम्स तक carbohydrates पाया जाता है और ये कॉम्प्लेक्स कार्ब्स के अंडर आता है। अगला हमारा जो फूड है वो है कॉर्न। तो एक कप ऑफ कॉर्न में जो कि 164 ग्राम्स का माना जाता है, उसमें 41 ग्राम ऑफ carbohydrates पाए जाते हैं और ये कॉम्प्लेक्स कार्ब्स के अंडर आता है। इसके बाद हम बात करते हैं किडनी बीन्स की, जिसको राजमा कहा जाता है। हिंदी में इसका नाम राजमा है और इंग्लिश में इसको किडनी बीन्स कहा जाता है क्योंकि इसकी शेप किडनी की तरह होती है। So 100 grams of kidney beans contain 23 grams of carbohydrates और ये कॉम्प्लेक्स कार्ब के अंडर आता है। The last one is lentils, जिसको हम दालें भी कहते हैं। तो 100 ग्राम दाल में 20 ग्राम तक carbohydrates पाया जाता है और ये फूड कॉम्प्लेक्स कार्ब की श्रेणी में आता है। तो ये सभी कुछ ऐसे फूड्स थे जिनमें हाई अमाउंट ऑफ carbohydrates पाए जाते हैं। इसके बाद ये सवाल आता है कि एक एवरेज person को डेली का कितना कार्बोहाइड्रेट कंज्यूम करना चाहिए। तो ये भी एज और जेंडर के हिसाब से अलग-अलग होता है। चलिए अब वो भी देख लेते हैं। एक चिल्ड्रन को दिन का 60 टू 250 ग्राम carbohydrates कंज्यूम करना चाहिए। उसके बाद एक एडोलेसेंट को, which is a period between childhood and adulthood, तो 13 से 17 साल तक के बच्चे को 400 ग्राम तक carbohydrates कंज्यूम करने चाहिए। आगे एक मैन को डेली का 300 टू 700 ग्राम्स तक carbohydrates कंज्यूम करना चाहिए। उसके बाद एक वुमेन की 240 टू 650 ग्राम्स तक डेली कार्बोहाइड्रेट रिक्वायरमेंट होती है।
सो, आज की इस वीडियो में हमने उन फूड्स के बारे में पढ़ा which contains high amount of carbohydrates और साथ में ये भी जाना कि एक एवरेज person को डेली की कितनी carbohydrates की रिक्वायरमेंट होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप किसी और टॉपिक के बारे में भी जानना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thanks for watching and take care.